भारत में प्लास्टिक प्रदूशन एक बड़ा खत्रा बनके उभर रहा है तब बड़ोदा में महिलाओं के द्वारा कारेरत शांदार ग्रूप की और से आम जिन्दकी में इस्तमाल होते प्लास्टिक से इको ब्रिक्स के निर्मान की पहल की जा रही है मारू नाम दर्ष्णाशा चे हूं आरेसेस मां मातरू शक्ती परियावाराण प्रमुक्षू साथे साथे शांदार ग्रूप अमारू चाले छे तो आ प्रोजेक्ट नू नाम छे गरे-गरे इको ब्रिक्स काहिंगे प्लास्टिक आपने सव कोई वापर ये चे अने आपनी ज जबला जे प्लास्टिक आपने आवे पत्ला वड़ा एक खोसी दिवाना ऑन्निया पशे तमार आ जबला पैला बेज मा आ जवा दिवानू जिसमें गरों में रेपर समेथ के विभिन प्रकार के प्लास्थिकों को एक लिटर की बोतल में भरा जा रहा है और इस बोतलों से घरों में ट्री प्लांटेशन जेसे विभिन डेकोरेशन किये जाने की जागरूता सांदार ग्रूप के सदस्य की और से फेलाई जा रही है कुबज सरड छे खाली आपणे जे प्लास्थिक गर मा रैपर ना फॉम मा पडिका ना फॉम मा जे मा पन फॉम मा आवे छे एने बेगू करवानू छे अने त्यार पछी जे रहे टीवी सीरियल जोता हो ये फ्री बेठा हो ये त्यारे एक खाली बॉटल लई अने एमा ए ठूसी ठूसी ने भरिये अने जो कदाश हिऊ लागे के कदाश प्लास्टिक जाड़ू छे तो थोड़ू कट करी ने पन दबावी दबावी ने भरिये आखा मoung नूँप्लास्टिक एमा समाई जाए छे अने ज्यारे आपने आप प्रोजेक्ट चालू करे चे त्यारे आपने रियलाईस थाई छे के महरा गर्मा हुँ आटलू प्लास्टिक वापरू शूं वहीं पुरे बड़ोदासे तैयार किये जा रहे ऐसे प्लास्टिक की बोटलों से तुलसी क्यारे समेट के निर्मान विभिन जगव पर सांधर ग्रूप करेगा जिसे चानोच समेट पवित्र यातरा धामों में प्लास्टिक वेस्ट में से ये निर्मान किये जाएंगे आम तो गणा बहुज सरा सरा सुपाई छे दरेक जन पोताना घरमा पाण एने कईकने कई कंस्ट्रक्टिव एथी बनावी शकेम छे पन छता जो कोईने एव लागतू होए कि हुँ एनो सुपाई करू अने महरे कई करू नती तो ए अमने कंटेक्ट करी शके छे अमे आना जेवी ते चाणों एक परम हिद्धाम करीने स्पिरिचल प्लेस छे तियां जहीने तूलसी क्यारों बनावाना छे अने सेवातीर्थ करीने एक आश्रम छे तियां अगर जहीने पन अमेनू बाड़कों माटे कंस्रक्शन करवाना छे बड़ोदा में शांदार ग्रूप के साथ 200 से जादा सदस्य भी जुड़े हुए हैं तब ग्रूप की संचाले का दर्शना साने बी आर जी नियूस से ये जानकारी साजा की थी अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आर जी नियूस आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आर जी नियूस की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें